दोस्तों स्वागत है आप सभी का अपना channel I N D Hindi tech में। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि jio payment bank की सेविंग अकाउंट को आप यूपीआई के साथ कैसे लिंक कर सकेंगे, कैसे यूपीआई पिन जनरेट कर सकेंगे, नया बना सकेंगे। इससे पहले मैं बता दूं कि यदि jio payment bank की सेविंग अकाउंट अगर आपने ओपन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, सबसे ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लेना, हेल्पफुल वीडियो है आपके लिए। उस वीडियो में हमने आपको पूरा प्रोसेस बताया है कि किस तरह से आप jio payment bank के सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उस वीडियो में हमने ये भी बताया है कि अगर आपके माई Jio एप्लीकेशन में बैंक वाला ऑप्शन नहीं मिल रहा है फिर भी आप कैसे अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। तो आपको कुछ इसी प्रकार के वेबसाइट यू आर एल देखने को मिलेगा, जहां पर अगर आपके माई Jio एप्लीकेशन में यह jio payment bank के ऑप्शंस नहीं मिल रहा है तो अपग्रेड now पर क्लिक करके आप अपने माई Jio एप्लीकेशन के साथ इसे ओपन करके अकाउंट को बहुत ही आसानी से खोल सकती हैं। तो यहाँ पर माई Jio एप्लीकेशन में आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नजर आएगा। जब आप Jio payment bank saving account open करते हैं तो तुरंत से ये ओपन नहीं होता है, ये पहले रिव्यू में जाता है और तीन चार घंटे बाद आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर वगैरह सारा कुछ मिल जाता है। यहाँ पर जब आपका अकाउंट एक बार ओपन हो जाता है उसके बाद माई Jio एप्लीकेशन में जब आप जाओगे तो ऑटोमेटिक आप देखोगे कि यहाँ पर यूपीआई और बैंक ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा, जो कि अभी आप देख सकते हैं। अपग्रेड now पर हमने क्लिक किया तो ये ऑप्शंस आ रही है। आप ऐसा ना सोचे कि हमने अपग्रेड now पर क्लिक किया तो ये ऑप्शंस आ रही है, बल्कि आप एक बार ओपन करके देख लेना, उसके बाद आपको ये ऑप्शंस मिल जाएगा। तो अब बात कर लेते हैं कि यूपीआई सेटअप आप कैसे कर सकेंगे। तो यहाँ पर यूपीआई वाले ऑप्शंस पर आपको क्लिक करना है। यूपीआई वाले ऑप्शंस पर क्लिक करने के बाद जब आपका अकाउंट ओपन होगा तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नजर आएगा, जहां पर यह लिखा जाएगा कि आप अपने बैंक अकाउंट रजिस्टर्ड, जो भी बैंक अकाउंट है, जो भी इस नंबर से रजिस्टर्ड है उसे सिलेक्ट करो, चाहे आपका एक्सिस हो या फिर कोई अदर। तो आपने jio payment bank अगर ओपन कर रखा है तो जियो पेमेंट वाले पर क्लिक करके आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पर जब आप jio payment bank पर क्लिक कर लोगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नजर आएगा। ये आपके jio payment bank का डिटेल खोजेगा, जो कि थोड़ा सा समय भी लग सकता है, घबराने की कोई दिक्कत नहीं है। अभी हम आपको बताएंगे लाइव लिंक करके कि यूपीआई सेटअप वगैरह आप कैसे कर सकेंगे। तो यहाँ पर बैंक डिटेल खोजी जा रही है, हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो Jio payment bank saving account है वो फाइनली खोज लिया गया है। तो कुछ इस प्रकार से जो है खोजा जाएगा आपका भी jio payment bank अगर आप ओपन किए होंगे तो। उसके बाद नीचे से आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर कंफर्म your M pin, यानी जो आप jio payment bank ओपन करने के समय एम पिन डाले थे वो आपको एम पिन यहाँ पर डालकर कंफर्म करना पड़ेगा वेरिफिकेशन के लिए। हमने यहाँ पर एम पिन डाल दिया, उसके बाद यहाँ पर कुछ एरर वगैरह आ रही है, चलिए फिर से हम डाल देते हैं।
तो फाइनली हमने यहाँ पर फिर से एमपिन डाल दिया है। एमपिन डालने के बाद थोड़ा देर ये प्रोसेस लेगा। अब यहाँ पर लिखा जाता है कि डेबिट कार्ड, जो कि आपका जो डेबिट कार्ड रहेगा वो ऑटो यहाँ पर ले लेगा। लेने के बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड करना है। याद रहे इसमें एक वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलती है। उसके बाद एक बार फिर से आपको एमपिन डालना पड़ेगा। दोस्तों एमपिन डालने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नजर आएगा, जहां पर सबसे ऊपर में आपको इंटर ओ टी पी की ऑप्शंस आएगी। तो यहां पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी भेजा गया होगा पहले ही, वही ओ टी पी आपको एंटर करना है जो फोर डिजिट का ओ टी पी भेजा गया होगा। उसके जस्ट नीचे सेट यू पी आई पिन की ऑप्शंस आती है, जहां पर फोर डिजिट आप अपने मन से यू पी आई पिन सेटअप कर सकती हैं, जो कि यहां पर दो बार आपको एंटर करना पड़ेगा। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर यदि ओ टी पी नहीं भेजी जाती है तो आप रीसेंड ओ टी पी पर क्लिक करके फिर से ओ टी पी मंगा सकते हैं। यहाँ पर कई दफ़ा जो है एमपिन नहीं डलता है, क्लिक ही नहीं होता है, टाइप ही नहीं होता है, इसके लिए कोई घबराने की बात नहीं है। आप लोग दो तीन बार एग्जिट करके जाना, उसके बाद फाइनली यहाँ पर यू पी आई पिन सेटअप करने की ऑप्शंस आ जाएगी। तो आप लोग रीसेंड कर लेना। अगर ओ टी पी नहीं आया है तो यहाँ पर आपको ओ टी पी एंटर करना पड़ेगा। डालने के बाद हम ओके वाले बटन पर क्लिक करेंगे। ओके वाले बटन पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर समथिंग वेंट रॉन्ग लिखा गया है। दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम ये हो रहा है ना कि इस एप्लीकेशन के साथ कभी कभी एरर भी लिखा जा रहा है। तो यहाँ पर जो है कंफर्म पिन बहुत समय से नहीं डलता है। यहाँ पर मैंने बहुत बार कोशिश किया। तो आप लोगों के लिए एक ट्रिक मैं बता देता हूं, जो लास्ट डिजिट यहां पर सिक्स डिजिट जो आपको डेबिट कार्ड नजर आए थे और यहां पर जो आपको नजर आए थे एक्सपायरी, वो आप कॉपी कर लेना, वो कहीं पर लिख लेना। उसके बाद दूसरे एप्लीकेशन की मदद से आप यू पी आई पिन जरूर बना लेना। चलिए हम phonepe पर आपको बता देते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं phonepe वॉलेट एप्लीकेशन के बिल्कुल होम पेज पर। यहाँ पर my money पर क्लिक करेंगे, उसके बाद बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे, ऐड न्यू बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर jio payment bank हम सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए jio payment bank हमने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर बैंक अकाउंट खोजे गए हैं। अब यहाँ पर आ रही है set U P I pin, reset U P I pin, sorry यहाँ पर रीसेट यू पी आई पिन का। तो चलिए रीसेट यू पी आई पिन डालते हैं, जहां पर सिक्स डिजिट डेबिट कार्ड का लास्ट छह डिजिट जो है डालने को बोला जा रहा है, एक्सपायरी डालने को बोला जा रहा है, उसके बाद कंटिन्यू करने को बोला जा रहा है। तो आपको मैं बता दूं कि जो डेबिट कार्ड आपको वर्चुअल मिले हैं उसका सिक्स डिजिट आप यहां पर एंटर कर ले और यहां पर वैलिड अप टू कितना लिखा हुआ है वहां पर डेट और ईयर वो डाल लीजिए, उसके बाद कंटिन्यू कर लीजिए। कंटिन्यू करने के बाद एक ओ टी पी यहाँ पर आ चुकी है जो कि Jio में नहीं आया था ऑफिशियल एप्लीकेशन में, तो हमने यहाँ पर ओ टी पी एंटर कर दिया। यहाँ पर दोस्तों क्या है कि एमपिन वगैरह डालने की आपको आवश्यकता नहीं होता है। तो हम सेट भीम यू पी आई पिन पर दो बार हमने डाल दिया है। डालने के बाद ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। तो फाइनली यहाँ पर भीम U P I pin set successful आप पॉपअप भी देख सकते हैं। उसके बाद चेक बैलेंस करके भी हम आपको दिखा देते हैं। तो चलिए चेक बैलेंस पर हम क्लिक करते हैं।
चेक बैलेंस पर क्लिक करने के बाद यूपीआई पिन हमने डाल दिया है। डालने के बाद लोडिंग बैलेंस लिखा गया है और आप देख सकते हैं अकाउंट बैलेंस बिल्कुल जीरो है। तो इस प्रकार से जो है आप लोग बहुत ही आसानी से जियो पेमेंट बैंक की सेविंग अकाउंट का यूपीआई आईडी क्रिएट कर सकती हैं, जो कि यूपीआई आईडी आपका होता है आपका mobile number at the rate Jio लगा हुआ, वो भी हम आपको दिखा देते हैं। और मनी ट्रांसफर बिल्कुल जीरो परसेंट, आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाता है। आप सभी को मालूम होगा कि यूपीआई पर कोई भी चार्ज नहीं वसूले जाते हैं। तो किसी भी एप्लीकेशन के साथ jio payment bank saving account को आप लिंक कर सकते हैं एक बार ओपन हो जाने के बाद। दोस्तों यदि आपको यूपीआई आईडी देखना है तो यहां पर क्लिक करके माई भीम यूपीआई आईडी पर क्लिक करके आप अपना यूपीआई आईडी देख सकते हैं, जो कि आपका mobile number at the rate Jio लिखा हुआ मिलेगा। अगर आप नया यूपीआई आईडी क्रिएट करना चाहती हैं तो क्रिएट न्यू यूपीआई आईडी पर क्लिक कर लेना और यहाँ पर यूपीआई आईडी एग्जाम्पल के तौर पर बताया गया है, कुछ भी अपना नेम वगैरह डाल देना और एट the rate जियो लगा देना। जैसे चलो हम एक करके दिखा देते हैं, यहाँ पर गौतम लिख देते हैं, Gautam Kumar at the rate Jio, ठीक है, यहाँ पर हम लगा देते हैं। उसके बाद वेरीफाई एंड ऐड पर क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं बेनिफिशियरी एडेड सक्सेसफुल हो चुका है। Gautam Kumar at the rate Jio जो यूपीआई आईडी है वो हमें मिल चुका है। इसी तरह से और भी नया यूपीआई आईडी आप क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको सारा जानकारी दे दिया है कि कैसे आप जियो पेमेंट बैंक के सेविंग अकाउंट को यूपीआई के साथ लिंक कर सकते हैं। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मैं आपको बता दूं कि यदि आपको मालूम नहीं है कि जियो पेमेंट बैंक की सेविंग अकाउंट में वर्चुअल कार्ड कैसे निकाले जाते हैं, कहां पर मिलती है, तो इससे पहले हम वीडियो बना चुके हैं, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना कभी मत भूलिएगा। धन्यवाद।